दोस्तों, क्रेडिट कार्ड भी इस आग की तरह है, यूज़फुल है, लेकिन अगर चूक गए तो जल जाएंगे। क्रेडिट कार्ड आपको बहुत सारी सुविधाएं देता है, लेकिन अगर बिल पेमेंट टाइम पर नहीं किया तो सारे फायदे पानी में चले जाएंगे। लेकिन इस खतरे को ख़त्म करने का एक तरीका भी है, बस आपको क्रेडिट कार्ड के बिल पेमेंट का तरीका बदलना होगा। उसके बाद क्रेडिट कार्ड से नुकसान का खतरा पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा, तब सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा रहेगा। इसके लिए आपको क्रेडिट कार्ड के ऑटोमेटिक बिल पेमेंट को सेट करना होगा। इस मेथड से आपको पांच बहुत बड़े फ़ायदे होंगे। ऑटोमेटिक बिल पेमेंट से आपको बहुत बड़ी सुविधा मिल जाती है। आपको हर महीने बार-बार पेमेंट की कसरत नहीं करनी होगी। वैसे तो बिल पेमेंट के कई तरीके होते हैं, लेकिन सभी तरीकों के लिए आपको कुछ ना कुछ एफर्ट लगाना होता है, कुछ ना कुछ टाइम ज़रूर देना होगा। Automatic payment सेट कर देने से ऐसी सारी परेशानियों से छुटकारा मिल जाएगा। दरअसल आपको कुछ भी नहीं करना है दोस्तों, और टाइम भी बच जाएगा। आपको ड्यू डेट याद रखने की ज़रूरत भी नहीं है, बिल पेमेंट की तारीख निकल जाने की चिंता भी नहीं करनी है और हर महीने टाइम पर बिल पेमेंट भी हो जाएगा। जानते हैं दोस्तों, क्रेडिट कार्ड कंपनियां इसका सबसे बड़ा फ़ायदा क्या बताती हैं? वो कहती हैं कि क्रेडिट कार्ड से आपको 45 से 50 दिन तक इंटरेस्ट फ्री लोन मिल जाता है, लेकिन रियलिटी में आपको इतने दिनों तक इंटरेस्ट फ्री लोन का फ़ायदा नहीं मिलता है, क्योंकि बिल पेमेंट के लिए आपको जो 10 से 15 दिन का वक्त मिलता है, आप उसका पूरा फ़ायदा नहीं उठा पाते हैं। लोगों को बिल पेमेंट मिस हो जाने का डर होता है, इसलिए ज़्यादातर लोग बिल आते ही उसका पेमेंट कर देते हैं। यानी असल में इतने ज़्यादा दिन तक उन्हें इंटरेस्ट फ्री लोन का फ़ायदा नहीं मिलता है। लेकिन अगर automatic payment सेट कर देंगे तो आपको मैक्सिमम फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि इसका पैसा ड्यू डेट वाले दिन ही कटता है। दोस्तों, क्रेडिट कार्ड के मामले में आपकी छोटी सी भूल बहुत महंगी साबित हो सकती है। अगर किसी महीने आप पेमेंट की ड्यू डेट मिस कर देंगे तो कई तरह के चार्जेस लग जाएंगे और हो सकता है कि कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ हो। अगर हुआ है तो इसे शेयर ज़रूर कीजिए ताकि दूसरे लोगों का नुकसान होने से बच सके। हालांकि दोस्तों, अगर आप ऑटोमेटिक बिल पेमेंट सेट कर देते हैं तो दोबारा ऐसा नहीं होगा, क्योंकि तब ड्यू डेट मिस होने का सवाल ही नहीं होता। वहीं अगर आप हर महीने खुद से बिल का पेमेंट करते हैं और किसी महीने डेट मिस कर देते हैं तो दो तरह के चार्जेस लग सकते हैं। पहला, आपको लेट पेमेंट फीस देनी होगी, ये करीब पाँच सौ रुपये होती है। दूसरा, इंटरेस्ट फ्री क्रेडिट की सुविधा खत्म हो जाएगी, इसलिए आपने जिस दिन शॉपिंग की होगी उस दिन से पूरा ब्याज देना होगा और इसका रेट बहुत ज़्यादा होता है। इसकी ब्याज दर सेविंग अकाउंट के ब्याज दर की पंद्रह गुनी होती है।
सेविंग अकाउंट पर इंटरेस्ट रेट तीन से चार परसेंट है, जबकि क्रेडिट कार्ड का इंटरेस्ट रेट चालीस से पैंतालीस परसेंट होता है। तो ये तो आपको पता ही होगा दोस्तों कि आजकल बैंक क्रेडिट स्कोर के आधार पर ही लोन देते हैं, उसी के आधार पर लोन का रेट भी डिसाइड होता है। यहाँ तक कि नया क्रेडिट कार्ड भी उसी के आधार पर दिया जाता है। ऐसे में क्रेडिट स्कोर का अच्छा रहना बहुत ज़रूरी है और ऑटोमेटिक बिल पेमेंट इसमें बहुत मदद करता है, क्योंकि बिल पेमेंट के इस तरीके की वजह से आप कभी भी डिफ़ॉल्ट नहीं करते हैं। बिल का पेमेंट हमेशा टाइम पर हो जाता है और इसलिए आपका क्रेडिट स्कोर बढ़ता जाता है। दोस्तों, क्रेडिट कार्ड के फ़ायदों को देखते हुए हम इसे ले तो लेते हैं, लेकिन इस बात का डर हमेशा बना रहता है कि कहीं बिल का पेमेंट मिस ना हो जाए। लेकिन Automatic payment इस बात की चिंता को ख़त्म कर देता है, यानी हमारी बहुत बड़ी चिंता खत्म हो जाती है और हम दूसरी चीज़ों पर अपना ध्यान लगा सकते हैं। हम टेंशन फ्री रहते हैं और सुकून की सांस ले सकते हैं। क्या आपको भी ऑटोमेटिक बिल पेमेंट से ऐसी राहत मिली है? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, हमने आपको क्रेडिट कार्ड के ऑटोमेटिक बिल पेमेंट के पांच फ़ायदे बताए, लेकिन इसके साथ ही आपको दो बातों का ख्याल ज़रूर रखना है। ऑटोमेटिक बिल पेमेंट में आपके सेविंग अकाउंट से पैसा अपने आप कट जाता है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी ये है कि आपके सेविंग अकाउंट में पर्याप्त पैसा हो। इसलिए आप समय-समय पर अपना सेविंग अकाउंट चेक करके देख लीजिए कि उसमें बैलेंस है या नहीं। अगर बिल का पेमेंट करने का बैलेंस नहीं होगा तो फिर आप डिफ़ॉल्ट कर जाएंगे और उससे बड़ा नुकसान हो जाएगा। दोस्तों, भले ही ऑटोमेटिक बिल पेमेंट से आपकी टेंशन खत्म हो जाती है, लेकिन हर महीने अपने कार्ड का स्टेटमेंट चेक करना ज़रूरी है। ये देख लें कि सब उसमें ठीक-ठाक है या नहीं, कहीं कोई चार्ज बेवजह तो नहीं लगा दिया गया है या फिर कोई अनऑथराइज्ड ट्रांजैक्शन तो नहीं हुआ है। ये भी ज़रूरी है कि अगर क्रेडिट कार्ड से जुड़ा कोई एसएमएस आता है तो उसे ज़रूर ध्यान से पढ़ें। तो दोस्तों, हमारे इस छोटे से वीडियो से आपको क्रेडिट कार्ड के बेहतर इस्तेमाल में ज़रूर मदद मिली होगी। हमने इस वीडियो को बनाने में मेहनत की है। अब आप भी एक छोटा सा काम कीजिए, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।